हेलो में परी दोस्तों और हमारे परी छात्रगन कैसे हैं आप लोग मैं समझता हूँ आपके पढ़ाई आउनलेंड की अच्छी चल रही होगी एक बार फिर स्वरुप सरक्योर से जारखन के पार्ट वन उद्यान में आपका एक बार फिर स्वागत है जैसा कि इस बोट पर लिखी गई है जारखन के सिलेवस का एक पार्ट है जारखन के वन उद्यान जबके इसके पहले मैं आप लोगों को जारखन फोरेस्ट एंड फोरेस्ट मैनेजमेंट्स के बारे में लेक्चर और आपको नोर्स लिखाई जा चुकी है चात्रगन इस चेप्टर में आपको लेक्चर और नोर्स साथ साथ लिखाई जाएगी क्योंकि इस चेप्टर में बहुत सा मेटर ऐसा नहीं है जो आपको समझाया जा सके इसलिए इस चेप्टर में आपको लेक्चर और नोर्स साथ में लिखाई जाएगी फिर भी उसके पहले कुछ फॉइंट से आप जान लें कि पूरे भारत वर्ष में या पूरे बिश्व में परियवरन, जीवजन्तू या निचुनल सोर्सिस को बचाने के लिए कोई न कोई उपाय किये जा रहे है ऐसे में परियवरन, जंगलों में इस्थेत, जीवजन्तू है उसको बचाने के लिए पूरे भारत वर्ष में राश्ट्री उद्यान, नेशनल पार्क, वाइल्ड लाइप सेंचूरी, बन निप्राने आस्रेनी के साथ साथ बालिजुकल पार्क, जैविक उद्यान की अस्थापना की गई है देखा जाए, तो पूरे बिश्व में जीवजन्तूं, पश्वूं और पर्यावरन की सुरच्छित रखने के लिए ही उद्यान की अस्थापना करने का मूल उद्देश है पूरे भारत वर्ष में 1.56 लाख वर्ग किलोमेटर पर उद्यान के स्थापना की गई है जो पूरे इंडिया के एरिया का 4.75 परसेंट है जातरगन, जारकन में बनो की परतिस्ता आपने देखा था 29.62 परसेंट है जो पूरे इंडिया का 3.5 परसेंट है निश्यत तौर पे फोरेस्ट की जो परतिस्ता है जो परसेंटेज है वो काफी अच्छी है यहां की क्लाइमिट भी अच्छी है वर्षा अच्छी हो जाती है जंगल का रोल परेवरह में बहुत बड़ा है ऐसे में निश्यत तौर पे यहां भी जीवजनतूओं की जंगलों में खूब भरमार संक्या है ऐसे में जार्खन में भी जीवजनतूओं पसूओं और परेवरन को बचाने के लिए राश्ट्री उद्यान निश्नल पार्क वाइल्ड लाइब सेंचूरी बन्न प्रानी आस्रेनी बालोजिकल पार्क जमिक उद्यान इत्यादी के स्थाफना की गई है छात्रगन हमारे जार्खन में एक मात्र राश्टी उद्यान वाइल्ड ली वन निश्नल पार्क इस्थीत है जिसका नाम है बितला राश्टी उद्यान जो पूर्व में पलामों में था वर्तमान में लातेहार में है और इधार्खन का एक मात्र राश्टी उद्यान है वन ली वन निश्नल पार्क इसके अलावा यहां पे जिवजन्तुओं पर्श्वूं और परेवरन के सरच्षन के लिए वाइल्ड लाइप सेंचूरी बन्य प्रानी आस्रनी अस्थापना की गई है और उब बन्य प्रानी वर्तमान में पुर्ज हार्खन में 11 है 11 है इसके अलावा यहां बहुत सारे जैविक उद्यान के अस्थापना भी की गई है तो शातरगन अब हम इस चेप्टर का नोर्ष लिखना प्रारम करेंगे तो आपका चेप्टर का हैडिंग होगा चेप्टर नमबर पांच जार्खन भुगोल जार्खन भुगोल का चेप्टर नमबर पांच का जार्खन के वन उद्यान जार्खन के वन उद्यान फॉरस्ट पार्क अप्चारखंड इसका आप पहला पॉंड लिखिए पूरे बिश्व में पूरे बिश्व में परिवरन परिवरन इस्थीत पूरे बिश्व में परिवरन इस्थीत जीव जनत्यों पश्वूं एवम एवम परिवरन जनत्यों को बचाने है तू एवं पर्यवरन जन्तूओं को बचाने है तू राष्ट्य उद्यान राष्ट्य उद्यान निश्नल पार्क राष्ट्य उद्यान कौमदीजे बन्नी प्रानी आस्रेनी वाइल लाइप सेंचुरी बन्नी प्रानी आस्रेनी एवं जैविक उद्यान एवन जैविक उद्यान तथा जीव मंडल बाइस्फेर जीव मंडल और अच्छित छेत्र किया स्थापना की गई है किया स्थापना की गई है नेक्स्ट पॉइंट जार्खन जीव जन्तू और वन जार्खन जीव जन्तू और बन के मामले में फौरस के मामले में एक धनी राज है जार्खन जीव जन्तू और वन के मामले में एक धनी राज है क्योंकि यहाँ पर बनो की परतिस्ता काफी अच्छी 29.62 परतिस्त है जो पूरे भारत वर्ष का 3.5% है देखा जाए तो भारत में जो जार्खन है वो बनो के मामलों में बहुत ही धनी राज है जहाँ पर बनो की परिस्ता 29.62 परसेंट है जो भारत का 3.5% है 3.5% है ऐसे में यहाँ राष्ट्य उद्यान आइसे में यहाँ राष्ट्य उद्यान नेशनल पर्क राष्ट्य उद्यान वन जीव आस्त्रेनी वाइल्ड लाइप सेंचूरी एवं जैविक उद्यान की अस्थापना की गई है नेक्स्ट पॉइंट में हेडिंग दीजिए राष्ट्य उद्यान राष्ट्य उद्यान आपके यह चिप्टर का हेडिंग होगा आपके नोट्स में एक पॉइंट होगा राष्ट्य उद्यान नेशनल पर्क इसका परापॉइंट लिखिए आप लोग जार्खन में जार्खन में मात्र एक राष्ट्य उद्यान की अस्थापना जार्खन में एक मात्र राष्ट्य उद्यान वंली वन नेशनल पर्क की अस्थापना 1986 में 1986 में की गई है जिसे बेतला राष्ट्य पर्क बेतला राष्ट्य पर्क कहते हैं जो वर्तमान में लातेहार पूर में पलामू में था जो वर्तमान में लातेहार जीला में इस्थीत है बेरे बेरे इपॉर्टेंट्स लातेहार जीला में इस्थीत है उसी में लिखेगा पूरे बिस्व में पहली बार सेरो की गनना counting of lion पूरे बिस्व में पहली बार सेरो की गनना यही पर मतलब बितला में पूरे बिस्व में बोल रहे हैं पहली बार सेरो की गनना बितला में 1932 1932 में की गई थी और भारत सरकार दुवारा इंडियन गौर्वर्मेंट के दुवारा 1973 इस्वी में प्रारम की गई बाग परियोजना टाइगर प्रोजेक्ट बाग परियोजना यहीं चल रही है very very important बाग परियोजना यहीं चल रही है कहां पर चल रही है बितला में देखी छात्रगन केतना important है कि इंडि जार्खन में एकी राश्टी पार्क है कौन बितला कहां पर है लातिहार में है अस्थापना कभी 1986 में लेकिन बितला ही एक भारत का ऐसा राश्टी उद्यान है जो जार्खन में है पूरे बिस्व में पहली बार सेरू की गनना कहां के गई थी तो जार्खन के बितला में के गई थी और इंडिया गॉर्मन के दुआरा 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट चल रही है ओ भी यहीं चल रही है कहां पर बितला में बेरी बेरी पॉर्टेंस नेक्स पॉइंट बितला राश्टी उद्यान में बितला राश्टी उद्यान में बाग और सेर के अलावा हाथी, हीरन, शांभर हाथी, हीरन, शांभर नील गाए भी मुख्य पशू भी मुख्य पशू पशू पाए जाते हैं पाए जाते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट आपका हेडिंग होगा नेक्स्ट एडिंग है आपका वन प्रानी आस्रेनी वाइल्ड लाइफ सेंचूरी देगी छात्रगन, पहल समय दिजी आप लोग जिस प्रकार राष्टे उद्यान में यह राष्टे उद्यान में पशू परेवरन के सांजश्य उसके बढ़ावाई हित्तु अस्थापन की जाती है उसी प्रकार बन प्राने आस्रेनी भी पसूँ जिवजनतूँ और बनों के बढ़ावाई हित्तु भी इसके स्थापना की गई है एट परजेंट धारखन में 11 बन प्राने आस्रेनी है वाइल लाप सेंचूरी है हम मैपे देखेंगे कि उस मैप में कहां पे यह वाइल लाप सेंचूरी है जैसे जारखन में वाइल लाप सेंचूरी 11 है 11 इक इतने हैं? 11 11 राश्टी उद्यान में एक जैसे है मववा टाण वन जीव आस्रेनी पलामू बन जीव आस्रेनी हजारी बाग वन जीव आस्रेनी कोडर्मा वन जीव आस्रेनी पारशनात वन जीव आस्रेनी साहिब गंज में भी दो वन जीव आस्रेनी है जिसमें फेमस है पच्ची आभरेन पूर्वी सिभूम का दालमा पच्ची आभरन गुमला का पाल कोट आभरन ये टोटल एगारा बन आभरन है उसमें से उस एगारा में महुआ टार भेडिया लातेहार वाली पलामू वाली हजारी बाग वाली ये दालमा वाली ये चार अभरन उन एगारा में सबसे फेमस है क्योंकि इस्थापना सबसे पहले 1976 में की गए थी एगारा में वो चार अभरन ऐसे हैं जिसके इस्थापना 1976 में की गई है लेखे लेखे नोट से में फिरिंग होगा आपका वन प्रानी आश्ट्रेनी लिखे इसमें वर्तमान में पूरे परदेश में एगारा वर्तमान में पूरे परदेश में एगारा बन जीव आश्रेनी है जो है जो है जो हैं लिखे चलिए जो हैं महुआ टाण भेडिया अभेरन है कहां पर है लाते हार में है भेरिया अभेरन लाते हार पलामू अभेरन है हजारी बाग अभेरन है कुडर्मा अभेरन पारस नाथ अभेरन उध्वा पच्छी अभ्या रने उध्वा पच्छी अभेरन है राज-महल-पच्छी अभेरन है राज-महल ऐसे इसको बोलते हैं उद्वा जील भी अभेरन और भी है दालमा अभेरन पाल कोट अभेरन है इसके अलावा चत्रा का लावा लॉंग अभेरन है धनबाद का तुपचाची अभेरन है तुपचाची तुछात्रकन मैं लिखवाया कि जारखन में वाइल लैप सुन्चुरी की संख्या एगारा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नौ, दस, और ये एगारा महुआ टार भेडिया अभेरन निकाँ पर है? लातिहार में पलामू तो पलामू में ही है हजारी बाग हजारी बाग में ही है कुडरमा कुडरमा में ही है पारशना अभेरन गीरी डी में है जात्रकन बहुत बार का जारखन के जियस का प्रस्ण है कौन अभ्यरन कौन से जीला में इस्थीत है उद्वा पच्छी या उद्वा जील अभ्यरने बोल सकते हैं पच्छी भी है उद्वा जील पच्छी बोल सकते है उद्वा जील पच्छी अभ्यरन कहां पर है साहिब गंजे में है राजमहल पच्छी अभैरन राजमहल पच्छी कहां पर है ये भी साहिब गंजे में ही है दालमा अभैरन ने कहां पर है तो उसका उतर होगा पुर्वी सेभू में है पाल कोट बिभिन परिशाओं में पुछे गए हैं पाल कोट अभेरन्य जारखन के कौन से जिले में है तो उसका उतर होगा गुमला लावा लॉंग अभेरन्य कहां पर है तो उसका उतर है चत्रा तोपचाची अभेरन्य कहां है तो उसका उतर होगा क्या धनवाद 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 वरतमान में 11 वन प्रानी आश्रनी हमारे जार्खन में स्थीत है ओके इसी का नेक्स्ट पॉइंट उपर्युक्त वन प्रानी आश्रनी में उपर्युक्त वन प्रानी आश्रनी में महुआ टाण भेडिया आश्रनी कमा दिजिए महुआ टाण भेडिया आश्रनी पलामू आश्रनी हजारी बाग आश्रनी जार्खन का सबसे पुराना अभेड़नी है जिसकी अस्थापना जिसके अस्थापना 1976 में की गई नेक्स पॉइंट नेक्स पॉइंट नेक्स पॉइंट है एगार नेक्स पॉइंट में है एगारा बन जीव आश्रनी में से सबसे बड़ा छित्रफल वाला आश्रनी सबसे बड़ा छित्रफल वाला आश्रनी लार्जेस्ट वाईल अपसेंचूरी अबद जारकन पलाम अभ्यरन है पलाम अभ्यरन है जो 794 वर्ग किलोमिटर जो 794 वर्ग किलोमिटर में फैला है जबकि जबकि सबसे छोटा अभ्यरन है जबकि सबसे छोटा अभ्यरन उद्वा जील पच्ची अभ्यरन है जबकि सबसे छोटा उद्वा जील पच्ची अभ्यरन है जो मात्र जो मात्र 5.68 लगवग 6 वर्ग किलोमिटर में जो मात्र 5.68 वर्ग किलोमिटर में फैला है फैला है नेक्स्ट पॉइंट डाल्मा अभ्यरन ने बेर बेर इपॉर्टेंट्स यह वाले है पूर्वी सीभु में इस्थीत है या हाथियों के लिए भारत में बिख्या थे हाथि एलिफेंट्स हाथियों के लिए भारत में बिख्या थे उसी में दाल्मा अभ्यरन में ही 1992 दाल्मा अभ्यरन में ही 1992 में हाथि परिजना एलिफेंट्स प्रोजेक्ट किस रुवात के गई किस रुवात के गई जिसे 26 सितंबर 2001 को जिसे 26 सितंबर 2001 को भारत सरकार दुवारा भारत सरकार दुवारा सेभूम छेत्रों को देश का पर्थम गर्ज मतलब एलिफेंट्स सेभूम छेत्र को देश का फर्स्ट एलिफेंट देश का पर्थम गज आरचित देश का फर्स्ट एलिफेंट विजर्फ एरिया देश का पर्थम गज आरचित छेत्र के रूप में अधिसूचित शेडूल्स आरचित छेत्र के रूप में अधिसुचित कर दिया गया अधिसुचित कर दिया गया नेक्स पॉइंट तुप्चाची अभ्यरन नेक्स पॉइंट में है तुप्चाची अभ्यरन जो धनबाद जिला में स्थीत है उस अभ्यरन के मध्य में उस अभ्यरन के मध्य में मिडल में एक खुबसूरत बेरी बीटिफू लेक्स एक खुबसूरत जील इस्ती थे जिसे ग्रीन हील लेक्स जिसे हरी पहाडी जील के नाम से पुकारी जाती है जिसे हरी पहाडी जील के नाम से पुकारी जाती है छात्रगन प्रस्णा का आता है कि हरी पहाडी नामक जील कहां इस्तीत है तो उसका उतर होगा तोप चाची अबेरन है नेक्स्ट पॉइंट है छात्रगन लिखिए राजी का बिख्यात राज महल पच्छी अबेरन है यह वाली है राजी का बिख्यात राज महल पच्छी अबेरन है अबेरन जो साहिब गंज में इस्तीत है इसके आज़ पास एक कलब है उसके पॉइंट नेचर कलब इसके आज़ पास नेचर कलब नेचर कलब के दुआरा राज महल जिवास्म राज महल फौसिल स्पार्क राज महल जिवास्म उद्यान की अस्थापना की गई है राज महल फौसिल स्पार्क राज महल जिवास्म उद्यान की अस्थापना की गई है नेक्स्ट पॉइंट छात्रकन आपका हेडिंग होगा जैविक उद्यान बालोजिकल पार्क जैविक जैविक उद्यान अभी तक हमने देखा राष्टे उद्यान वाइल लाप सेंचूरी उद्यान और आपका हेडिंग है जैविक उद्यान इसमें लिखे जार्कन के छेत्रों पर अनेक छोटे छोटे जैविक उद्यान क्या स्थापना की गई है जिसमें कुछ जैविक उद्यान इस प्रकार है बिर्षा जैविक उद्यान बिर्षा जैविक उद्यान कम आदे जाएए जवाहर लाल जवाहर लाल नहरू उद्यान बिकारों में है डैस पर लिखे डैस लिखे बिकारों कि और लिखे मगर क्रोकोटाइज्म अगर परजनन केंड्र रुपका कि लोकल नाम जगा का रुपका कि राची राची और लिखे कमा देखे बिर्षा मिर्ग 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 बि और लिखे, नच्छत्र बन, या सिद्धू कानू पार्क, राची कमा दिजिए, इचागड़, इचागड़, पच्छी अभेरन इचागड़, पच्छी अभेरन, अभेरन, सराइकिला खारसाओं, वहीं पर हैं, सराइकिला खारसाओं कमा दिजिए फिर, तिलेए, पच्छी अभेरन, तिलेए, तिलेए, पच्छी अभेरन, कुडरमा, एवं तेनु घाट तेनु घाट और चंदरपूरा तेनु घाट और चंदरपूरा पच्छी बिहार बुकारो मुख्य जैविक उद्यान है मुख्य जैविक उद्यान है होगे शातरगन नेक्स्ट पॉइंट बिर्सा जैविक उद्यान जो जारखान का सबसे परमुक बिर्सा जैविक उद्यान जो जारखान का सबसे परमुक उद्यान है जो राची के और मांजी जो राची के और मांजी में इस्थीत है जिसके स्थापना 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 जिसके स्था नदी के तट पर अस्थापित किया गया नेक्स पहुंचातरगन नेक्स पहुंचातर लिखिए जार्खन में जार्खन में पार्क एवं बगीचो जार्खन में पार्क एवं बगीचो के प्रबंदन एवं विकाश हे तू जार्खन में पार्क एवं बगीचो के प्रबंदन एविकाश हे तू एक योजना है जार्खन में पार्क एवं बगीचो जार्खन में पार्क एवं बगीचो के प्रबंदन एविकाश हे तू जिन में परमुख है जिन में परमुख है दीन द्याल पार्क राची बहरी बहरी इपॉटेंट दीन द्याल पार्क राची और लिखें सहीद निर्मल मातो पार्क हजारी बाग एक क्ष़्चन पिछले बार के 6JPSC के PT में प्रश्च पूछा गया है सहीद निर्मल मातो पार्क हजारी बाग कॉमा सिध्धू कानू पार्क दुमका सिद्धू कानू पार्क इसी नाम से ग्राची में भी है एक दुमका में भी है धार पाकर्स के तहद है दुमका वाला जो सिद्धू कानू पार्क है वो धार पाकर्स चुजना का प्लान है सिद्धू कानू पार्क दुमका और रिखें अम्बेटकर पार्क, सिली, वही नाचे सिली, अम्बेटकर पार्क, सिली, बिर्शा मुंडा जवेकुद्यान, उसका भी प्लान किया गया है, बिर्शा मुंडा जवेकुद्यान, अब उसको भी सामिल कर लिया गया है, जार पाकर्स के तहत, बिर्शा मुंडा जवेकुद्या और लिखे आक्सिजन पार्क बढ़ी इंपोर्टेंट आक्सिजन पार्क राची फिर को माते जी श्रीकृष्ण पार्क राची श्रीकृष्ण पार्क राची और गोड़ बंधा गोड़ बंधा पार्क जमसेदपूर्क राची और गोड़ बंधा बंधा पार्क जमसेदपूर्क मुक्के है तो छात्रगन मैं समझता हूँ आप अच्छी तरह से जार्कन के उद्यान को समझ लिये होंगे छात्रगन इस में इस सिप्टर में जो प्रसल आपके पूछे जाएंगे ये पूछे जाती है कौन सा अबेरने कौन से जीला मिच्थी थे और कौन सा अबेरने कौन से पसू के लिए बिख्या थे जिसे दालमा हाथे के लिए बितला बाग के लिए भिडिया अबेरने भिडिया के लिए पच्छी अबेरने पच्छे के लिए आप ये जानना है कौन अबेरन कौन से जीला में है किसकी अस्थापना कब हुई थी खासकर चार उर्लिस्ट वाइल्ड लैप सेंचुरी एक मात निश्टर पार्क कौन है कौन कौन जैवे कुद्यान है जहार पाकर्स के युजना के तहत कौन कौन पार्कों को सामिल की गई है और वो कौन से जीला में इस्थी थे छातरगन एक बार फिर हम अगले क्लास में जार्खन के कोई नीच प्रकों को लेकर आएंगे आपके सामने नय उर्जा के साथ तब तक आप अपनी उर्जा भी बनाये रखें ओके थैंक्यू